इसमें आपके पास जो PRQ ये पूरा एंगल कितना है, 120 है। तो अगर मैं यहाँ पे इसके पॉइंट ऑफ कांटेक्ट को ज्वाइन कर लूं, ठीक है, क्या कर लूं इसमें, अगर यहां से पॉइंट ऑफ कांटेक्ट को ज्वाइन कर लूं यहां से और यहां से, तो यानी ये 90 होगा और ये 90 होगा। और ये पूरा एंगल अगर 120 है तो इसका मतलब कोई भी एक लेंथ, एक एंगल सॉरी, ये 60 हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, बताओ कमेंट सेक्शन में। यानी अगर हम एक ट्रायंगल बना लें तो ये बहुत क्वेश्चन हमने कर लिए हैं, और जो बच्चे लेट आए हैं तो उनको मैं बता सकता हूँ, पहले सबसे पहले बताएंगे, बाद में पहले आप लोग लाइक नहीं करा कर लो लाइक, ठीक है। अगर समय अभी तक सेशन अगर लाइक नहीं करा और आराम से चुपचाप बैठे हो तो लाइक करके सपोर्ट दिखाएं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, पूरा एंगल अगर 120 डिग्री है, मैं पहले बता देता हूँ 60 मैंने कैसे बोला आपको, सिंपली ये दो ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट करने, और ये बहुत बार यूज हो चुका है, पता होना चाहिए कैसे, टेंजेंट, कॉमन और रेडियस, साइड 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 से कॉन्ग्रेंट हो जाता है। इसका मतलब ये वाला जो एंगल है वो 60 डिग्री हो जाएगा। पेपर में आप कॉन्ग्रेंट दिखा देना, पेपर में कॉन्ग्रेंट दिखा देना इस क्वेश्चन में, ठीक है। तो अगर ये 60 है, हमें OR में कुछ चाहिए, OR और PR में भी चाहिए, OR ये है, PR ये है। इस एंगल के अकॉर्डिंग ये हाइपोटेनियस है, एंगल के सामने परपेंडिकुलर होता है तो ये बेस है। तो बेस और हाइपोटेनियस किस में आता है, कॉस में आता है, तो कॉस 60 डिग्री अप्लाई कर दो, बेस अपॉन हाइपोटेनियस यानी PR अपॉन OR। तो कॉस 60 क्या होता है, हाफ होता है, तो PR अपॉन OR। तो जो OR की लेंथ है क्या वो ट्वाइस ऑफ PR आ जाएगी? अब आपको सर आंसर नहीं आया, लेकिन आंसर आ चुका है। कैसे? क्या इस PR को हम दो बार लिख दें, PR प्लस PR, ठीक है। अगर ये PR है और हमें पता है PR जो है वो RQ के बराबर है, length of tangent from an external point, तो ये PR और ये RQ बन जाएगा। क्या बन जाएगा, RQ। तो OR की यही लेंथ आ गई, OR की लेंथ आ गई PR प्लस का RQ। OR की लेंथ क्या आ गई, PR plus RQ। Clear?